अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे रूट्स ऑफ द इक्वेशन के बारे में। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, हमारे पास एक इक्वेशन ये गिवन है और दूसरी ये है। इन दोनों में क्या डिफरेंस है? सिर्फ यहाँ पे जो x वाली वैल्यू उनका साइन डिफरेंट है। सिमिलरली जो नीचे वाली वैल्यूज़ हैं वहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कांस्टेंट वैल्यू है वो सेम है और इनके साइन चेंज हो रहे हैं। ऊपर वाली दोनों में कांस्टेंट पॉजिटिव था, नीचे वाली दोनों में कांस्टेंट नेगेटिव। और क्वेश्चन क्या है, अगर अल्फ़ा बीटा, फॉर एग्जांपल अगर हम इसकी बात करते हैं, अगर अल्फ़ा बीटा इसकी रूट्स हैं तो हमने एक नई इक्वेशन फाइंड करनी है with the roots 1 over alpha and 1 over beta. If alpha and beta are the roots of the following equations, then find the equation with roots 1 over alpha and 1 over beta. इस किस्म के क्वेश्चंस अक्सर ऑब्जेक्टिव में, एमसीक्यूज़ में पूछे जाते हैं और ECAT में भी पूछे जाते हैं। तो बहुत आसानी से एक ट्रिक के थ्रू अगर इनको सॉल्व करना हो तो आज का हमारा टॉपिक ये है कि हम वो कैसे करेंगे। बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक छोटा सा ट्रिक है, उसको यूज़ करेंगे और साथ में हम उसकी वेरिफिकेशन भी करेंगे कि क्या हमारा आंसर जो है वो ठीक है। तो आज मैं आपको उसकी वेरिफिकेशन भी करके बताऊंगा कि वेरिफिकेशन कैसे करनी है और वो ट्रिक इस्तेमाल कैसे करना है। ठीक हो गया, तो चलते हैं ट्रिक की तरफ। तो सबसे पहले हम इस वाली इक्वेशन को सॉल्व करते हैं और बहुत आसान है। इसमें आपने सिंपली करना है कि अगर आप इसको कंपेयर करें, जो हमारे पास standard form of quadratic equation है वो बेसिकली आ जाती है a x square plus b x plus c equals to zero. तो ये हम ट्रिक इस्तेमाल करेंगे अगर हमारे पास इस किस्म की क्वाड्रेटिक इक्वेशन कोई गिवन है, जैसे कि ये था आपके पास two x square plus three x plus four equal to zero और इसके रूट्स हैं आपके पास अल्फ़ा बीटा इस वाली इक्वेशन के। ठीक है, आपने यहाँ से एक नई इक्वेशन बनानी with roots one over alpha and one over beta. तो आप सिंपली क्या करेंगे, ये ट्रिक इस्तेमाल करेंगे a x square plus b x plus c equal zero. अगर इस टाइप की इक्वेशन है तो आप क्या करेंगे, अगर वन ओवर अल्फा और one over beta root find करने हैं, आप क्या करेंगे ए और सी की वैल्यू को आपस में रिप्लेस कर देंगे, आपके पास ये नई इक्वेशन आ जाएगी। बहुत आसान है। अब हमारा जो ये क्वेश्चन था two x square plus three x minus four, तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास जो इक्वेशन है वो चेंज होकर आ जाएगी four x square plus three x और प्लस टू। देखें कोई कैलकुलेशन हमने नहीं की और हमने सिर्फ ए और सी की वैल्यूज़ को आपस में इंटरचेंज कर दिया और हमारे पास आंसर आ गया। अब ये जो हमारे पास आंसर आया ये ऐसी इक्वेशन है जिसकी रूट्स हैं one over alpha and one over beta.
ठीक है जी, तो ये हमारे पास इक्वेशन है जिसके roots हैं one over alpha and one over beta. इसी तरीके से जो इसका ये सेकंड पार्ट है, ये वाला, हम इसको अगर इसी ट्रिक से सॉल्व करें तो हमारे पास इसका आंसर मैं यहाँ पे आपको लिख के बताता हूँ। तो ये हमारे पास आ जाएगा four x square minus three x plus two equals to zero, और यहाँ पे भी इसके जो roots हैं वो क्या होंगी, one over alpha and one over beta. तो ये ट्रिक है इसमें कि आपने सिंपली ए और सी की वैल्यूज़ को आपस में इंटरचेंज कर देना है, तो जो नई इक्वेशन आ जाएगी उसकी roots क्या होंगी, one over alpha and one over beta. अब यहाँ पे एक बात आपने याद रखनी है कि इसके लिए ज़रूरी है कि जो आपके पास कांस्टेंट वैल्यू है ना, ये पॉजिटिव होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे ये कांस्टेंट वैल्यू पॉजिटिव है, अगर ये कांस्टेंट वैल्यू नेगेटिव आ जाती है तो फिर ये ट्रिक काम नहीं करेगा। ठीक है, उसके लिए आपको आ, कुछ और देखना पड़ेगा मेथड, वो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ कि माइनस वाली वैल्यूज़ को आप कैसे सॉल्व करेंगे। और उससे पहले हम ये देखना चाहते हैं कि जो हमने आंसर फाइंड आउट किया है विदाउट एनी कैलकुलेशन, आपने सिंपली क्या किया, ए और सी की वैल्यूज़ को आपस में इंटरचेंज कर दी। तो अब ये देखना चाह रहे हैं कि क्या हमारा आंसर जो है ये ठीक है या नहीं, तो उसकी हम ना वेरिफिकेशन कर लेते हैं। तो देखते हैं वेरिफिकेशन कैसे होगी। अच्छा जी, ये हमारे पास इक्वेशन है two x square plus three x plus four equal to zero, जो शुरू में हमने यहाँ पे सबसे पहली इक्वेशन ये जो पढ़ी थी ये वाली, ठीक हो गया। इसको हम वेरीफाई कर रहे हैं कि क्या जो हमने इसका ये आंसर निकाला है with roots one over alpha one over beta trick से हमने क्या किया था, सिर्फ इन वैल्यूज़ को, ये फोर को और ये टू को आपस में इंटरचेंज कर दिया था। तो हमने कहा था कि ये one over alpha one over beta अगर roots हो तो इक्वेशन को हम इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं विदाउट एनी कैलकुलेशन। तो कैलकुलेट करके कर लिया, आप देखते हैं कि क्या ये ठीक आया है। तो इसके लिए देखिए हमारे पास अगर ये अल्फ़ा बीटा इस इक्वेशन के roots हैं तो हम सम ऑफ द roots कैसे निकालते हैं, alpha plus beta equals to minus b over a. तो बी की वैल्यू थ्री है, ए की वैल्यू आपके पास टू है, तो इसमें रिप्लेस करेंगे minus three by two. Similarly alpha beta आपके पास आ जाएगा सी ओवर ए, और सी का आंसर आपके पास ये फोर और ए की जगह पे ये टू, तो फोर बाई टू। अच्छा, अब ये हमारे पास अल्फ़ा बीटा जो roots हैं तो तब हमारे पास सम ऑफ द roots और प्रोडक्ट ऑफ द roots आ गए। हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, uh, with one over alpha one over beta, तो उसके लिए देखिए आपने एस कैलकुलेट किया है, One over alpha plus one over beta इसके एलसीएम लिए। अब ये अल्फ़ा प्लस बीटा और अल्फ़ा बीटा की ये दोनों वैल्यूज़ हमने यहाँ पर रिप्लेस की हैं और सिंप्लीफाई किया, माइनस थ्री बाई फोर आ गए। इसी तरीके से जब आपने प्रोडक्ट पी फाइंड आउट किया है one over alpha into one one over beta, तो सिंप्लीफाई किया वन ओवर अल्फ़ा बीटा आ गया और ये one over alpha beta basically इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो ये टू बाई फोर आ गया। यहाँ पे फोर बाई टू था तो यहाँ पे टू बाई फोर आ गया। अब ये वैल्यूज़ आपने यहाँ पे देखें इस फॉर्मूले में लगा दिया, x square minus s x plus p, तो एस की जगह पे आपने ये माइनस थ्री बाई फोर लगा दी और साथ में ये जो एक्स था ये एज इट इज़ आ गया। ये माइनस थ्री बाई फोर इस एस की जगह पे ये कहाँ से आया, ये हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया था, सॉरी यहाँ पे माइनस थ्री बाई फोर। इसी तरीके से पी की वैल्यू टू बाई फोर वो आपने यहाँ पे रिप्लेस कर दी, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास देखें ये आंसर आ गया और ये आपके पास वही इक्वेशन आ गई है, ये देखिए ज़रा, ठीक है, सेम इक्वेशन आ गई है, लेकिन हमने इसको कैलकुलेट किया था यहाँ पे विदाउट एनी कैलकुलेशन में, सिर्फ ये सी और ये जो ए की वैल्यू थी उनको आपस में इंटरचेंज किया था। हमारे पास ये one over alpha one over beta वाली जो roots वाली इक्वेशन है हमने ये फाइंड कर रही थी, जबकि इतना कैलकुलेशन करना पड़ता। तो ये फ़ायदा है इस ट्रिक का, ठीक है। सिमिलरली जो आपके पास ये जो इक्वेशन है जिसमें ये वैल्यू पॉजिटिव गिवन है, इसका आंसर आप फाइंड आउट कर सकते हैं इसी मेथड से, जो कि मैंने आपको ये बताया कि इसका आंसर ये आ जाएगा। आपने सिंपली क्या करना है, फोर और टू को आपस में इंटरचेंज कर देना है, तो ये फोर इधर चला गया, टू इधर चला गया, थ्री के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो ये one over alpha one over beta वाले जो roots होंगी उसका इक्वेशन आगे बस ये बन जाएगा, ठीक हो गया। अब जो बाकी दो रह गई हैं जिसमें ये माइनस फोर उसमें गिवन है कांस्टेंट वैल्यू और यहाँ पे भी माइनस फोर है, तो इसके ऊपर जब हम ये टेक्निक अप्लाई करते हैं, ये ट्रिक अप्लाई करते हैं, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम कर जाती है। तो उसकी डिटेल मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।